Hello guys, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से rica वॅक्स हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको पाउडर को अप्लाई करना है स्किन के ऊपर और हेयर डायरेक्शन के हिसाब से आपको वैक्स की एप्लीकेशन करनी है और अपोजिट साइड को वैक्स स्ट्रिप्स की मदद से पुल करना है। और जो हमने एक पैच कवर कर लिया है, उसी पैच पे अगर मेरा वैक्सिंग फ़र्स्ट टाइम हो चुका है तो उसके ऊपर फिर से मैं वैक्स को अप्लाई नहीं करूँगी, क्योंकि उसकी से, अगर सेंसिटिव स्किन हो या फिर ना भी हो तो भी स्किन को डैमेज हो सकता है। तो इसलिए आपको ये बात ध्यान में रखनी है, एक जगह एक जगह पे वैक्स होने के बाद उसके ऊपर फिर से वैक्स करना नहीं है। तो गाइस वैक्स बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे कि कटोरी वैक्स, ब्राज़ीलियन वैक्स और चॉकलेट वैक्स। लेकिन इस वीडियो में हम देख रहे हैं कि rica वॅक्स किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो rica वॅक्स स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल भी होता है, लेकिन उसके बहुत सारे टिप्स हमें याद में रखने हैं जिसकी मदद से आप अच्छे से rica वॅक्स कर पाओगे। उसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं अगर आपने ध्यान रख में ध्यान में रख के वैक्स नहीं किया तो। तो आपको एक बात जाननी है कि मैंने हर वीडियोस में बताया कि क्लाइंट को आपको ये पूछना है कि उन्होंने कुछ क्रीम वगैरह स्किन के ऊपर अप्लाई की है या नहीं की है।
अगर की है
क्रीम अप्लाई उन्होंने, तो आपको वो जगह अच्छे से क्लीन करनी है, जैसे कि आप सोप का भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप वेट क्लोथ का भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपने बिना पूछे वैक्सिंग स्टार्ट कर ली तो वहाँ के बाल अच्छे से निकल नहीं पाएंगे स्किन के ऊपर के और बेकार में आपका वैक्स भी वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए आपको ये बात ध्यान में रखनी है। और चिपचिपाहट जो होती है वो मॉइस्चराइज़र की या फिर किसी भी क्रीम की होती है, तो वो इसीलिए सारे बाल नहीं निकल पाएंगे। कितना भी आप उस, उसके ऊपर पाउडर को अप्लाई करो या ना करो, फिर भी उसके बाल नहीं निकलेंगे अगर आपने वहाँ की जगह अच्छे से क्लीन नहीं की हो। तो ये सारी बात कब है? अगर उन्होंने क्रीम अप्लाई की होगी तब की। तो अब अगर उन्होंने क्रीम अप्लाई नहीं की है तो आप अपना वैक्स रेगुलरली जिस तरीके से आप वैक्सिंग करते हो वैसे ही स्टार्ट कर सकते हो। तो आपको तो पता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पाउडर अच्छे से अप्लाई करनी होती है स्किन के ऊपर। तो यहाँ पर हम rica वॅक्स की बात कर रहे थे। तो rica वॅक्स का यूज़ करते समय आपको बहुत सारे स्टेप्स को याद रखना है, जैसे कि बहुत ज़्यादा rica वॅक्स को गर्म नहीं करना है या फिर आपको हाथ अच्छे से मूव करना है। जब भी आप वैक्स को अप्लाई करते हो स्किन के ऊपर, फास्टली हैंड को मूव करना है। अगर वैक्स के ड्रॉप्स अगर स्किन के ऊपर पड़ गए तो फिर वहाँ की स्किन जल सकती है, डैमेज हो सकती है। तो आपको बहुत सारी बातें याद में रखनी है। और दो तीन टिप्स है, जैसे कि वैक्स करते समय आपको ध्यान में रखनी है, आपको एक एक छोटा छोटा पैच कवर करना है। और rica वॅक्स बहुत ही यूज़फुल होता है स्किन के लिए, तो आप कौन से भी स्किन टाइप पे वो वैक्स यूज़ कर सकते हो। जैसे कि एक्सेस हेयर हो, ग्रोथ हो तो भी वो कम कर देता है। बहुत से लोगों को इसका बेनिफिट मिल चुका है। तो अगर आप कंफ्यूज हो कि कौन सा वैक्स बिगिनर के लिए करना चाहिए तो आप rica वैक्स कर सकते हो अगर आपकी एक्सेस हेयर ग्रोथ हो। और जैसे कि मैंने बोला कि बहुत सारे वीडियो में कि मेरी आप अगर rica वैक्स किया तो आपका टैन भी रिमूव होता है, तो हाँ यहाँ पे टैन भी रिमूव होता है। तो आपको मैं लास्ट में दिखाऊंगी कि, कि किस तरीके से इनका टैन जो है अच्छे से रिमूव हो चुका है। अगर आप पार्लर में इंटरेस्टेड है और अगर आप घर बैठे पार्लर सीखना चाहते हो वो भी फ्री, तो आपके लिए एक अच्छा मौका है। आप घर बैठे पार्लर सीख सकते हो मेरी वीडियोस के ज़रिए। मेरे सारी वीडियोस पार्लर से रिलेटेड है। जो भी बेसिक टू एडवांस कोर्स भी मैं आपको दे सकती हूँ। अभी तो मेरा बेसिक्स कोर्स ही चालू है, जैसे कि किस तरीके से वैक्स को अप्लाई करते हैं, और भी बहुत सारे मेरी वीडियोस पार्लर से रिलेटेड मेरे चैनल के ऊपर अपलोड है। तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, क्योंकि क्या होता है सारे लोग बस आके वीडियो देख कर चले जाते हैं, ना कोई लाइक करता है ना कोई सब्सक्राइब करता है। मैं आपको अच्छा सा नॉलेज प्रोवाइड कर रही हूँ, वो भी ऑनलाइन कोर्स है मेरा। आप जिस तरीके से मेरे कोर्स को ज्वाइन करोगे, कोई भी फीस वगैरह मैं नहीं वहाँ पे रखी है, आपको ऑनलाइन कोर्स फ्री कोर्स है, तो आप घर बैठे पार्लर सीख सकते हो। जैसे कि मैंने आपको स्टेप्स बताए थे कि क्या क्या स्टेप्स होते हैं वैक्सिंग के लिए, उसी स्टेप्स को फॉलो करके मैंने यहाँ पे मेरी वैक्सिंग कंप्लीट कर दी है। यहाँ पे मेरा हाथ, हाथ का वैक्स बाकी था तो वहाँ कर, वहाँ पर भी मैंने उंगलियों के ऊपर भी वैक्स कर दिया है। अब जो मैंने दूसरा हैंड है वहाँ की भी वैक्सिंग की है, लेकिन मैंने छोटा सा पार्ट आपके साथ शेयर किया है कि मैंने यहाँ की भी वैक्सिंग कर ली है। लेकिन तो आपको ध्यान में रखनी है, छोटे छोटे स्टेप्स है। तो अब लास्ट में हम करेंगे अच्छे से क्लीन स्किन को, क्योंकि वैक्स की चिपचिपाहट होती है वो वॉश करके नहीं जाएगी, क्योंकि ये rica वैक्स। तो उसके लिए आपको एक वेट कपड़े के ऊपर टोनर और ऑयल को लेकर अच्छे से स्किन के ऊपर क्लीन करना है। तो कैसी लगी इस वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में बोल दो, और मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। Bye bye, take care.